आपने सबसे पहले गूगल पे जाना है और टाइप कर देना है Navneet DJ repairing dot com. इस प्रकार से टाइप कर लेना आपने। जैसे आप टाइप करोगे नीचे लिखा हुआ भी आ जाएगा, वहाँ से आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से पेज खुलेगा, इसको स्क्रॉल करोगे, फर्स्ट में जो लिखा हुआ है Navneet DJ repairing institute, यहाँ से क्लिक कर देना है। रजिस्टर्ड का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आपने रजिस्टर्ड हो जाना है। रजिस्टर्ड होने के बाद में दोबारा से आपने फिर खोल के यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ आएगा लॉगिन, यहाँ से आपने लॉगिन होना है इस जगह से। लॉगिन होने के बाद में आपने इसको ऊपर स्क्रॉल कर लेना है, ऐसे ऊपर स्क्रॉल कर लेना। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ नीचे लिखा हुआ आएगा कोर्स, इस कोर्स को आपने यहाँ से क्लिक करना है। जैसे आप कोर्स को क्लिक करोगे बेसिक इलेक्ट्रॉनिक लिखा आएगा, इस पे भी क्लिक कर देना है। जब आप इस पे क्लिक करोगे इस प्रकार से पेज खुल जाएगा। इसको आपने फिर ऊपर स्क्रॉल कर देना है, ठीक है। ऊपर स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ ऐड टू कार्ट लिखा आएगा, उस ऐड टू कार्ट पे आपने क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे व्यू कार्ट लिखा ना, इसी जगह पे क्लिक करोगे इस प्रकार खुलेगा। ऊपर स्क्रॉल कर देना है। ऊपर स्क्रॉल करोगे नीचे लिखा आएगा देखो प्रोसीड टू चेकआउट। यहाँ पे आपने जो है प्रोसीड टू चेकआउट लिखा हुआ है, इसको हमने क्लिक करना होता है, क्योंकि ये जो हमारा बिलिंग डिटेल होती है, यहाँ पे जो भी हमारी बिलिंग डिटेल है ना, उसके लिए जैसे एड्रेस वगैरह आ रहा है ना, तो इस प्रकार से ये बिलिंग डिटेल अपने को करनी पड़ती है। इसको क्लिक करेंगे, क्लिक करने पे इस तरह से पेज खुलेगा, इसको स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे ना इस तरीके से पेज खुलेगा। तो ये देखो यहाँ पे आपका पूरा नाम, लास्ट नेम और कंपनी के नेम की जगह आप अपनी शॉप का नाम डाल सकते हो। पूरा एड्रेस डालना है आपने, ठीक है, टाउन, सिटी, स्टेट और pin code, phone number, email अपने आप उधर से ये ले लेगा, डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर स्क्रॉल कर देना ऊपर। जैसे आप ऊपर स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे नीचे ना पेमेंट का ऑप्शन आएगा, देखो कंप्लीट पेमेंट, इसको आपने क्लिक कर देना। जैसे आप कंप्लीट पेमेंट को क्लिक करोगे तो ये इस प्रकार से आपको पेमेंट वाले ऑप्शन पे ले जाएगा, जहाँ से आपके पास में फ़ोन पे के या आप कार्ड से करना चाहते हो, यूपीआई आईडी से, इसको क्लिक करोगे और ये आपको फ़ोन पे में ले जाएगा। वहाँ पे फ़ोन पे पे ले जाने के बाद यहाँ से आप इसको क्लिक करोगे और जो भी आपका अपना पिन रहेगा वो आप लगा देना। ये पिन लगाने के बाद में जैसे आप ओके करते हो तो जो आपकी पेमेंट है वो इस प्रकार से सक्सेसफुल हो जाएगी। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद में फिर आपने वापस आ जाना है ये यहीं पे जहाँ पे अपना ये कोर्स रहेगा। ये देखो यहाँ पे लॉगिन वाले पेज पे आओगे, इसको स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे एक स्टार्ट टू लर्निंग में लिखा आएगा, वहाँ पे भी कर सकते हो, नहीं तो यहीं पे कोर्स में आके बेसिक इलेक्ट्रॉनिक में क्लिक कर लेना।
स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पे देखो चैप्टर आ गई। किसी भी चैप्टर के वीडियो को आप सेलेक्ट करोगे तो इस प्रकार से ये चालू हो जाएगा। इस प्रकार से खुलने के बाद में इसको आप प्ले करोगे तो आपके फ़ोन के ऊपर ये बारी बारी से वीडियो प्ले होने लग जाएगी। जो वीडियो आप देखना चाहो उसको पहले अच्छे ढंग से समझ के उसके बाद में फिर इस वीडियो को दूसरी वीडियो को देखना है। धन्यवाद।